Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. साथियों, आज इस क्लास में आधुनिक आवर्त सारणी यानी modern periodic table के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को करेंगे। ये वो क्वेश्चन है जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है। आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी स्टेट लेवल की पुलिस की एग्जाम की या सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, रेलवे, कोई भी पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आर्मी जीडी नेवी, सभी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर बिना देरी किए क्लास शुरू करते हैं। सभी साथी क्लास को लाइक कर दीजिएगा और क्लास अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। आप में से कोई भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन। और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी के पांचवें आवर्त में कितने तत्व हैं? तो देखिए modern periodic table जो है और उसका जो पांचवा आवर्त है इसमें कुल कितने तत्व हैं? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 18। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट हम लोग साथियों क्विज को सॉल्व करेंगे इस क्लास में और वही सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिया है जो कि पूछा जाता है बार बार। चलिए आगे देखते हैं, आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त में तत्वों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए आवर्त सारणी का जो दूसरा आवर्त है, टोटल सात आवर्त होता है साथियों, है ना, आवर्तों की संख्या सात होती है। उसमें से जो दूसरा आवर्त है इसमें तत्वों की कुल संख्या कितनी होती है? तो आठ। याद रखिएगा option number B correct answer हो जाएगा आठ। अगला है, तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या होता है? तो देखिए आवर्त सारणी का जो तीसरा और चौथा समूह है इसके जो ऑक्साइड है उसका सामान्य गुणधर्म। तो देखिए तीसरे समूह के जो ऑक्साइड हैं उसका गुणधर्म क्या होता है? तो याद रखिएगा बेसिक, यानी ये क्षार होते हैं, क्षारीय, क्षारीय प्रकृति के। और जो चौथे समूह के ऑक्साइड होते हैं वो अम्लीय होते हैं, यानी एसिडिक होते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बेसिक और एसिडिक, यानी क्षार और अम्ल। देखिए निम्न में से किसने या किसमें शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीयता पाई जाती है? तो देखिए साथियों नियॉन, नियॉन एक ऐसा गैस है जिसमें शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीयता पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नियॉन। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखिए प्रत्येक आवर्त सारणी में जो सात आवर्त हैं, ठीक है, और उसका जो प्रत्येक आवर्त है यानी हर एक आवर्त का जो प्रथम सदस्य होता है वो होता है एक क्षार धातु। क्या होता है? एक क्षार धातु। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अच्छा, प्रत्येक आवर्त का, यहाँ थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, तो देखिए प्रत्येक आवर्त का जो अंतिम सदस्य होता है ये क्या होता है? देखिए प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य होता है एक क्षार धातु, जो कि मैंने आपको बताया, और प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या होता है? तो याद रखिएगा एक अक्रिय गैस, यानी एक निष्क्रिय गैस, एक एक अक्रिय गैस होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा।
निम्न में से कौन तत्व का मौलिक गुण है? तो देखिए इनमें से कौन सा तत्व का मौलिक गुण होता है? तो याद रखिए किसी भी तत्व का मौलिक गुण होता है उसका परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर। जैसे हाइड्रोजन का परमाणु संख्या एक है, हीलियम का परमाणु संख्या दो है, तो ये जो परमाणु संख्या है ये हाइड्रोजन का एक है तो ये हाइड्रोजन का मौलिक तत्व है, हीलियम का दो है तो ये हीलियम का मौलिक तत्व है। ठीक है, अगला है निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो देखिए सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है साथियों फ्लोरीन। बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिएगा, फ्लोरीन करेक्ट आंसर है। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? देखिए सबसे हल्का तत्व पूछे तो हाइड्रोजन करेक्ट आंसर होगा, सबसे हल्का गैस पूछे तो फिर हीलियम हो जाएगा, और सबसे हल्की धातु पूछे ना धातु तो फिर लिथियम हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन। सबसे भारी धातु कौन सी होती है? तो देखिए सबसे जो भारी धातु है वो है साथियों ओस्मियम, तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी ओस्मियम। आवर्त सारणी में दो तत्वों का नाम फ्रांस के नाम पर है, उनमें से एक है साथियों फ्रांसियम, तो दूसरा कौन सा है? देखिए आवर्त सारणी में जो दो, दो तत्व ऐसे हैं जो कि फ्रांस के नाम पर रखे गए हैं और उन दो तत्वों में से एक है फ्रांसियम, तो दूसरा कौन सा है? तो याद रखिएगा फर्मियम। ठीक है, option number C correct answer है। शून्य समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं? शून्य समूह में रखे गए जो तत्व हैं वो साथियों किस नाम से जाने जाते हैं? तो निष्क्रिय तत्वों के नाम से, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। किस समूह के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? सिक्का धातु। तो देखिए याद रखिएगा साथियों, समूह देखिए समूह एक का जो बी है ना, समूह एक का जो बी है उसे क्या कहा जाता है? तो सिक्का धातु कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्षार धातुओं को आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया है? अब देखिए जो क्षार धातुएं हैं इनको आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया है? तो याद रखिएगा समूह एक का ए में। ठीक है, समूह देखिए समूह एक का बी में क्या रखा गया था? तो बिल्कुल उसको सिक्का धातु कहा जाता था। ठीक है, और समूह एक का जो ए है इसमें आवर्त सारणी के क्षार धातुओं को रखा गया है। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो भाई ये तो modern periodic table का नियम है कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं। तो modern periodic table का नियम किसने दिया था? तो हेनरी मोजले ने दिया था। तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए मोजले। निम्नलिखित में से किस एक पर आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है? ठीक है, आधुनिक होगा, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है। तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी जो है वो तो परमाणु संख्या पर आधारित है, option number B correct answer हो जाएगा। अगला है तत्वों की आवर्त सारणी के जनक कौन है? तो ध्यान दीजिएगा तत्वों की आवर्त सारणी के जनक कौन है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेंडलीफ। जब भी आपसे पूछे आवर्त सारणी का जनक तो मेंडलीफ करेक्ट आंसर होगा, ये चीज हमेशा याद रखना।
आधुनिक आवर्त नियम के प्रवर्तक कौन है, यानी आधुनिक आवर्त सारणी का नियम किसने दिया था? तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि मोजले ने दिया था, Henry Moseley, option number A. अगला है, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितनी है? तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में कुल सात आवर्त है साथियों, कितने? सात। तो option number B correct answer हो जाएगा, याद रखिएगा सात आवर्त हैं। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की कुल संख्या कितनी है? तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी जो है modern periodic table, इसमें आवर्त की संख्या आपका सात आवर्त है। देखिए आवर्त की संख्या सात है और जो वर्ग हैं वर्गों की संख्या अठारह है, याद रखिएगा अठारह, एटीन करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी अठारह। आवर्त सारणी के क्षैतिज स्तंभों को क्या कहते हैं? ध्यान दीजिए साथियों, आवर्त सारणी के क्षैतिज स्तंभों को आवर्त के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए आवर्त। ठीक है, आवर्त सारणी के उद्गम स्तंभों को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा वर्ग, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो याद रखिएगा आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो बिल्कुल परमाणु संख्या, एटॉमिक नंबर के आधार पर वर्गीकृत किया गया है तत्वों को। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या था? यानी मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी बनाई थी सबसे पहले, जो कि अठारह सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ था, उसमें तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या था? तो याद रखिएगा परमाणु द्रव्यमान, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। यदि तत्वों को बढ़ते परमाणु भारों के क्रम में लिखा जाए तो हर आठवां तत्व अपने से पहले तत्व के समान गुणों वाला होगा, यह नियम कौन सा है? तो साथियों हमेशा याद रखना यह त, यह नियम है न्यूलैंड्स का अष्टक नियम, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, है ना। फिर से एक बार देखिए, यदि तत्वों को बढ़ते परमाणु भारों के क्रम में लिखा जाए तो हर आठवां तत्व अपने से पहले तत्व के समान गुणों वाला होगा, यह नियम है साथियों न्यूलैंड्स का अष्टक नियम। तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो याद रखिएगा तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो डोबेरेनर ने। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी डोबेरेनर। तत्वों का सबसे पहला वर्गीकरण किसने किया था? तो याद रखिएगा तत्वों का सबसे पहला वर्गीकरण किसने किया था? तो साथियों डोबेरेनर नहीं, राइट है ऑप्शन नंबर डी डोबेरेनर। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणों, उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो भाई देखिए ये तो पहले वाले आवर्त सारणी का नियम है, तो इसको तो मेंडलीफ ने दिया था। मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी बनाई थी साथियों वो परमाणु भार पर है ना, परमाणु भार पर काम करता है। और जो अभी जो modern periodic table है जिसको हम पढ़ते हैं वो साथियों परमाणु संख्या पर आधारित है, परमाणु संख्या पर, जिसका नियम दिया था मोजले ने, ठीक है, याद रखिएगा।
चलिए, पृथ्वी के पटल का 97.2% भाग कितने तत्वों से बना है? तो देखिए, पृथ्वी के पटल का संतानवे दशमलव दो प्रतिशत जो भाग है ये कितने तत्वों से मिलकर बना है? तो याद रखिएगा 8 तत्वों से मिलकर। कितने तत्वों से? तो 8 तत्वों से मिलकर बना है। सोडियम धातु का संग्रहण किसमें किया जाना चाहिए? तो देखिए, सोडियम धातु को किसमें डुबो के रखा जाता है? मिट्टी के तेल में, क्योंकि अगर इसको मिट्टी के तेल में ना रखें तो जैसे ही साथियों सोडियम वायु के संपर्क में आता है तो वो आग पकड़ लेता है, इसीलिए सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में डुबो के रखा जाता है। सोडियम जिसका परमाणु संख्या 11 होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि चाकू से काटी जा सकने वाली धातु कौन सी है। बताइए इनमें से कौन सी वो धातु है जिसको चाकू की सहायता से आसानी से काटा जा सकता है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। आज की इस क्लास में टॉप 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने कराया, आगे और भी मैराथन क्लासेस लेकर आऊँगा Periodic Table के, ठीक है। तो इस क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। नए साथी अगर कोई भी है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।